पढ़ करके पहले फिगर बनाते हैं, ये समझना बहुत ज़रूरी है। तो क्वेश्चन है, एक कलाकार एक 20 मीटर लंबी डोर पर चढ़ रहा है। तो सर्कस में एक्चुअली क्या होता है कि आप सर्कस गए होंगे, वहाँ पे एक लड़का जो है वो एक बांस लेकर के बैलेंस बनाने के लिए एक रस्सी पर चल रहा होता है, ठीक है। तो वो रस्सी एक्चुअली स्लैंट हाइट होता है, तिरछी ऊंचाई वाली होती है। तो अगर फिगर हम लोग बनाएंगे तो ये सर्कस का एक कलाकार, ये हमारा ट्रायंगल है, ये खंबा है, ठीक है। खंबा से लेकर के ज़मीन तक एक रस्सी बंधा होता है और इसी पर वो चलता है, ठीक है। सर्कस का एक कलाकार 20 मीटर लंबी डोर पर चढ़ रहा है, तो ये डोर यही है, ठीक है। ध्यान से समझना है कि ऊंचाई नहीं है, खंबे की ऊंचाई नहीं है, डोर है। तो कितना डोर है, 20 मीटर। 20 मीटर लंबी डोर पर चढ़ रहा है, जो कि अच्छी तरह से तना हुआ है, ये पूरा एकदम टाइट है। और भूमि पर सीधे लगे, और भूमि पर, भूमि पर जो सीधे लगे खंबे हैं, खंबे के शिखर, तो ये जो पार्ट का शिखर, तो खंबे के शिखर से बंधी हुई है, ये जो डोर है ये खंबा के शिखर से बंधी हुई है। यदि भूमि स्तर के साथ, भूमि का जो ये स्तर है इसके साथ, भूमि स्तर के साथ डोर द्वारा बनाया गया कोण, ये जो डोर है, डोर द्वारा, ये डोर है, डोर द्वारा भूमि स्तर के साथ बनाया गया कोण कितना कोण है, 30 डिग्री है, ठीक है। तो खंबे की ऊंचाई याद करें तो क्या निकालना है, खंबे की ऊंचाई। एक्चुअली ये क्वेश्चन जो है ये वन मार्क्स में भी आता है, दो में भी आता है, ठीक है। तो एक नंबर में तो आपको शॉर्टकट में बना देना है, लैंग्वेज नहीं लिखना है, एमसीक्यू क्वेश्चन रहता है, कैसे जैसे भी शॉर्टकट ट्रिक्स से भी बना सकते हैं, लेकिन दो नंबर में आपको लैंग्वेज थोड़ा लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए लिखते हैं, नाम दे सकते हैं कुछ भी, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ए से लेके जेड तक में जो आपको देना है आप दे सकते हैं। तो यहाँ लिखना है माना, माना ए बी खंबा है, माना ए बी खंबा है जिसकी ऊंचाई, जिसकी ऊंचाई एच ज्ञात करनी है, ठीक है, जिसकी ऊंचाई एच ज्ञात करनी है। यहाँ तक क्लियर है। जो जो गिवन वाला पार्ट है वो सब आपको लिख देना है, ए टू जेड, कुछ नहीं छोड़ना है गिवन पार्ट में, ठीक है। अब जो है ए सी हमारे पास है ट्वेंटी, ठीक है, तो ए सी जो का जो डिस्टेंस है वो है ट्वेंटी मीटर। एंगल आप यहाँ से देख सकते हैं ए सी बी, तो ए सी बी है तीस डिग्री, ठीक है। तो एंगल ए सी बी, ये तीस डिग्री है। तो जिसको लेना है उसको बीच में रखना होगा ए सी बी, तो सी हमारे पास थर्टी है और ए बी एच है, ए बी जो है वो एच है। ये एक्चुअली जो है दिया हुआ नहीं था, ये हमने माना है, ठीक है, लेट। अब त्रिभुज कैसा है, ट्रायंगल कैसा है, समकोण है, तो हम लोग यहाँ लिखेंगे समकोण त्रिभुज, त्रिभुज का नाम A B C, A B C कुछ भी लिख सकते हैं, A B C, B C A, ठीक है, सी ए बी, समकोण त्रिभुज ए बी सी में। ध्यान से आप समझते हैं फिगर को, ठीक है। कोण के सामने वाला, थीटा के सामने वाला जो भुजा है वो लंब होता है, लंब, इसको कहते हैं पी, ठीक है, ये पी होता है। और ये वाला होता है कर्ण, ये परपेंडिकुलर है, और ये जो कर्ण है इसको बोलते हैं हाइपोटेनियस, ठीक है। और नीचे वाला बी होता है, तो हमको नीचे से इससे कोई मतलब नहीं है, ना दिया हुआ है ना निकालना है इसको, ठीक है। तो सामने वाला है लंब और ये वाला है कर्ण, तो पी बाय एच, तो पी बाय एच किस में होता है, साइन में होता है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ साइन यूज करेंगे, हम लोग यहाँ लगाएंगे sine theta is equal to P by H. तो थीटा हमारे पास है, थीटा हमारे पास गिवन है, ठीक है, कितना डिग्री, थर्टी डिग्री। और पी जो है लंब, हम इसको एच माने थे, और कर्ण जो है वो हमारे पास ट्वेंटी है। कर्ण आप देख सकते हैं यहाँ ट्वेंटी दिया हुआ था, है ना, एच हमारे पास कर्ण ट्वेंटी है। अब जो है सॉल्व कर लेते हैं। साइन तीस का वैल्यू याद रखना है आपको, one by two is equal to H by twenty. Cross multiplication करेंगे, two into H, two H, twenty into one, twenty. तो एच बराबर हो जाएगा ट्वेंटी बाई टू, कैंसिल हो गया टेन। लास्ट में आपको एक लाइन लिख देना है, इसलिए खंभे की ऊंचाई दस मीटर है। तो यहाँ आपको पूरा का पूरा नंबर मिलेगा इसमें। उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। तो अब अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं।